Good evening guys, आज का मेरा ऑफ टॉपिक है। आज मेरा वीडियो जो है वो यूट्यूब से रिलेटेड है। बहुत दिनों से मुझे पता था, मैं 3 साल से यूट्यूब कर रहा हूँ, पर यूट्यूब के कुछ टर्म्स की बात मैं यहाँ पे करने वाला हूँ आज के वीडियो में। मैं 3 साल से यूट्यूब कर रहा था और काफ़ी चीज़ें सीखने को मिली। यूट्यूब चैनल जो एजुकेशनल चैनल्स थे वो ज़्यादा ग्रो नहीं करते, उन पर ज़्यादा व्यूज़ नहीं आते, ठीक है। इसका कारण मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और एड्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, ठीक है, और प्रमोशंस क्या होते हैं, ये जो जितने टर्म लिखे हैं इनके बारे में मैं आपको बात करने वाला हूँ। और यूट्यूब पे पैसे कैसे कमाते हैं, कैसे कैसे कमाते हैं, इसके बारे में भी बात करने वाला हूँ शॉर्ट में, ठीक है, हल्के से। अगर आप कहेंगे तो इस पर डीप में मैं 1.5 घंटे पर भी वीडियो बना सकता हूँ, इतनी चीज़ें हैं इस पर बात करने के लिए। लेकिन अभी शॉर्ट शॉर्ट में मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ। मेरा वीडियोज़ उन लोगों के लिए है जो पढ़ाई करते हैं यूट्यूब पर, ज़्यादातर चीज़ें पढ़ाई करते हैं, सीखते हैं अलग अलग टर्म में। ज़रूरी नहीं है कि मैं इस चैनल पर इंग्लिश सिखा रहा हूँ, दूसरे चैनल पर हिंदी सिखा रहा हूँ तो सिर्फ इन्हीं की बात है, या कहीं मैथ पढ़ा रहा हूँ तो इन्हीं की बात है। जो भी चीज़ें सिखाई जाती है, लोगों को कराई जाती है इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है। तो ये छोटा सा टर्म आप समझिए यूट्यूब को लेकर, ये यूट्यूब की बात कर रहा हूँ मैं। एक टर्म होता है ऑर्गेनिक व्यूज़। ऑर्गेनिक व्यूज़ क्या होता है, आपने कोई भी ऐड पे खर्चा नहीं किया, आपने वीडियो बनाई मेहनत से और उस वीडियो को यूट्यूब पे डाल दिया। जो भी टैग्स होते हैं, जो भी टाइटल होते हैं, वो सब आपने डाल दिया और इंतज़ार करने लगे कि मेरी वीडियो वायरल होगी, मेरे चैनल बढ़ेंगे, मेरे सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, ठीक है। आप इंतज़ार कर रहे हैं, आपने कुछ भी नहीं किया, सिर्फ वीडियो बनाई, अपनी मेहनत करी और डाल दिया। सभी चीज़ें आपने यूट्यूब से सीख कर डाल दिया और उस पर जो भी व्यूज़ आते हैं, ठीक है, उस पर मान लो 10 व्यूज़ आते हैं या 10 मिलियन व्यूज़ आते हैं, ठीक है, या 9,09,000 व्यूज़ आते हैं, कुछ भी व्यूज़ आते हैं। आपने कोई ऐड नहीं किया, किसी से कोलैबोरेट नहीं किया, किसी से भी कुछ नहीं किया, ना ही आपने लोगों को कहा कि मेरी वीडियोज़ देखिए। अगर आपने कुछ नहीं किया तो उसे ऑर्गेनिक व्यूज़ कहते हैं। ऑर्गेनिक व्यूज़ का मतलब क्या है, वो खुद ही आया है, आपने कुछ भी नहीं किया, ठीक है। तो यूट्यूब पे व्यूज़ एक इस तरह से आते हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, पेड प्रमोशन होते हैं। पेड प्रमोशन में क्या होते हैं, मैंने अपनी वीडियो बनाई, मान लीजिए आज मैंने बेसिक इंग्लिश की कोई एक वीडियो बनाई, ठीक है, और मुझे लगा कि ये वीडियो मेरी बहुत अच्छी है, ये बहुत लोग देखेंगे, ठीक है, मुझे लगा कि ये बहुत अच्छी वीडियो है, तो मैं क्या करूँगा, इस पर एड्स चला दूंगा। गूगल एड्स होते हैं, वो एड्स चला दूंगा। तो एड्स चलाने पे क्या होगी, ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दिखेगी, सर्च इंजन में आएगा। तो जब सर्च इंजन में लोगों के सामने आएगा तो वो क्लिक ज़रूर करेंगे। अब आपको पता है यूट्यूब पे मान लो कोई वीडियो 4 मिनट की है, अगर लोगों ने सिर्फ यहाँ तक वीडियो देखी तब भी उसका एक व्यू काउंट हो जाता है। तो इससे क्या होता है, इस पर अपने आप जो है व्यूज़ बढ़ने लगते हैं। मतलब किसी ने आया, उसको तो इतना देख के पता चल जाएगा कि अंदर क्या है, अच्छा मटेरियल है या नहीं है, पर ये व्यूज़ काउंट हो जाएगा। तो इस तरह से क्या होते हैं, उनके व्यूज़ बढ़ने लगते हैं। मान लो 2K है, 2000 है, फिर 5000 हो जाएंगे ऐड के थ्रू। उनके लिए वो पैसा खर्च करते हैं, उसे कहते हैं पेड प्रमोशन, ठीक है।
तो शायद ऑर्गेनिक व्यूज़ और पेड प्रमोशन भी आपको पता चल गया होगा। इसके साथ इंग्लिश के कुछ टर्म्स भी आपको समझ में आ रहे हैं जो यूट्यूब से रिलेटेड है। ये वीडियो बनानी बहुत ज़रूरी थी। मैं काफ़ी दिनों से चाह रहा था कि मेरा इतना बड़ा चैनल है, पर जो मैं करना चाहता हूँ वो चीज़ नहीं कर पा रहा था इस चैनल पे, और जो चीज़ कर रहा हूँ उस पर लोगों का सपोर्ट नहीं है। तो ये एक नई चीज़ मैंने करने की कोशिश की है जिससे लोगों को नॉलेज मिले। है नॉलेज ही, थोड़ी अलग चीज़ की नॉलेज है ये, ठीक है, यूट्यूब से जुड़ी हुई नॉलेज है। तो पेड प्रमोशन समझ में आ गया। पेड प्रमोशन भी दो तरह के होते हैं। कैसे होते हैं? एक तो आप खुद के एड्स चला लो, मतलब किसी की ज़रूरत नहीं है आपको, आपके पास पैसा है या डॉलर्स है, आप क्या करोगे, अपने ऐड खुद चला लोगे। इस तरह से आपका चैनल बहुत जल्दी ग्रो कर जाएगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बिजनेस माइंड से यूट्यूब पे आते हैं। अब इसमें यह दोनों चीज़ों को भी क्लियर करूंगा कि पढ़ाने वाले लोग, दूसरों की सेवा करने वाले लोग और बिजनेस करने वाले लोगों की बात भी करूंगा इस वीडियो में। तो इसमें क्या होता है, कुछ लोग आते हैं बिजनेस करने के लिए, उनका क्या है, मान लो ये वीडियो है जिस पे ऐड लगाया है, उन्होंने ऐसे ही ऐड नहीं लगाया, इसके थ्रू वो कुछ बिजनेस करना चाहते होंगे, या तो अपना कोई पेड कोर्स बेचना चाहते होंगे, या तो उनकी कोई बुक होगी, या ना कुछ ना कुछ कोई चीज़ होगी, वही लोग इन सब चीज़ों का ऐड करते हैं, ठीक है। या तो उनकी कोई ब्रांच होगी, उस बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं। जो लोग बिजनेस बढ़ाना चाहते हैं वही इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, या थोड़ा जल्दी ग्रो होना चाहते हैं। तो ये समझ में आ गया। तो ये एड्स क्या होते हैं, ये एड्स हम खुद लगाते हैं, गूगल एड्स होते हैं, उन्हें हम खुद लगाते हैं। उसके बाद और प्रमोशन होता है, पेड प्रमोशन क्या कर सकते हैं आप, दूसरे चैनल जो होते हैं, जैसे मान लो मेरा एजुकेशनल चैनल है, अब इसी का कोई बड़ा चैनल है हमारा जो ऊंचे लेवल पे है, तो अगर उससे मेरी बात हो जाए, उन दोनों से हमारा कनेक्शन बन जाए, तो मेरे सब्सक्राइबर भी बढ़ जाएंगे उससे बात करके। तो वो अदर चैनल से भी होते हैं, लोग मानते नहीं हैं पर ये होते हैं। पेड होता है, या तो पेड होता है। अब पेड कई तरह से होता है, ज़रूरी नहीं है कि एक ही तरह से ये पेड होता है, इसको कई तरह से पेड किया जाता है। एक तो आप डायरेक्ट उनको पैसे दे सकते हैं, दूसरा मान लीजिए ये बिजनेस वाला बंदा है, इसने जो वीडियो बनाई वो इसके यहाँ पर इंटरव्यू दिया और उसका ऐड चला दिया, उस वाली वीडियो पे उनके लिए ऐड चला दिया, तो क्या होगा, इस बंदे के नाम पे यहाँ पर भी ऐड आएंगे और ये वाली वीडियो ग्रो करेगी। यहाँ से क्या होगा, जो दूसरा बंदा है उसका चैनल ग्रो करेगा। तो ये भी एक तरीका है, अदर चैनल्स ये भी होते हैं। इसके साथ बहुत सारे टर्म एंड कंडीशंस है, मैं ज़्यादा डीप में नहीं जा रहा हूँ। तो पेड प्रमोशन दो तरह के होते हैं, एक खुद के एड्स चलाकर, एक दूसरे चैनल से, दूसरी साइट से या दूसरे ऐप से, कई सारी चीज़ों से हम अदर चैनल से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अब ये तो आपको दो चीज़ें, पेड प्रमोशन ज़्यादातर बिजनेस वाले लोग करते हैं जिनका बिजनेस होता है, और ऑर्गेनिक व्यूज़ वाले जो अपनी मेहनत कर रहे हैं, ऐसे बहुत लोग हैं हमारे इंडिया में। हमारे इंडिया में एक बात और बताना चाहूँगा, जितने भी मैं बहुत क्रिएटर्स को देख रहा हूँ, जो भी मिडिल क्लास के और लोअर क्लास के होते हैं वो ज़्यादा लोग हैं यूट्यूबर। जो यूट्यूबर्स है वो ज़्यादातर कौन है, बीटेक इंजीनियर है जिनको अच्छी नौकरियां नहीं मिली, ज़्यादा से ज़्यादा लोग टीचर्स हैं, ठीक है, और कुछ प्रोफेशनल लोग हैं। ये लोग ज़्यादा हैं जो ज़्यादातर यूट्यूब चैनलों के मालिक हैं, मतलब पढ़े लिखे लोग हैं जो दूसरी फील्ड में नहीं कर पाए तो यूट्यूब में आए हैं। और मैं भी इन्हीं में से एक ट्यूशन फील्ड से, एजुकेशनल फील्ड से आया हुआ हूँ, मैं भी एक बंदा हूँ, ठीक है। तो ये ऑर्गेनिक व्यूज़ हो गए, पेड प्रमोशन हो गया, एड्स हो गए और अदर चैनल्स हो गए। अब अब क्या होता है, जो ऑर्गेनिक व्यूज़ ला रहे हैं ये बहुत मेहनत करते हैं, ठीक है, मेहनत का इन्हें फल नहीं मिलता। तो YouTube channel ने क्या कह रखा है, जिसके 30,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर है, कोई कॉपीराइट नहीं है, ठीक है, उस पर कोई कॉपीराइट नहीं होनी चाहिए, पहले से मोनेटाइजेशन ऑन होनी चाहिए, 30,000 सब्सक्राइबर होने चाहिए, 18 साल से ज़्यादा की उम्र होनी चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें होती है तो उस पर मेंबरशिप का दिया जाता है, मेंबरशिप का ज्वाइन बटन दिया जाता है। जैसे कि आपने देखा है, मैंने अपने चैनल पर नहीं लगा रखा। ज्वाइन बटन का मतलब क्या होता है, क्योंकि यूट्यूब को पता है जो लोग पढ़ाते हैं या कुछ बहुत सारी मेहनत के साथ वीडियोस बनाते हैं, वीडियो बनाने में भी खर्चा होता है। मेरी वीडियो में तो कोई खर्चा नहीं होता, मेरी तो वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट होती है जो मैं बनाता हूँ। तो उनके लिए ज्वाइन बटन दिया हुआ है। ज्वाइन बटन क्यों? क्योंकि मान लो जैसे कि यहाँ पे 2 लाख सब्सक्राइबर है, तो इसमें से 20,000 लोग ऐसे होंगे जो सच में सीखना चाहते होंगे, मेरी चीज़ें अच्छी लगती होगी। तो यूट्यूब क्या कहता है कि इन लोगों को आप ज्वाइन बटन दे सकते हो। मान लो जो लोग पे करना चाहते हैं आप लोगों को, जैसे 159 रुपीज़ हो गए या 99 रुपीज़ हो गए, कितने भी आप उनसे पेमेंट ले सकते हो। क्यों? क्योंकि जो ऑर्गेनिक व्यूज़ वाले होते हैं, जो एजुकेशनल चैनल वाले होते हैं, उनका पूरा खर्चा नहीं बन पाता। और एक चीज़ एजुकेशनल चैनल से मैं जुड़कर एक बात और कहूँगा, यदि आप एजुकेशनल चैनल चला रहे हो और आप सोचते हो कि यहाँ से आप लाखों रुपए कमा लोगे, तो आप बिल्कुल नहीं कमा सकते, ठीक है। लाखों रुपए कब कमाओगे? जब आपके पास पूरी टीम होगी। और उस टीम को पे करने के लिए, जैसा कि आप जान रहे होंगे एजुकेशनल चैनल है तो इसमें जो लोग काम करने वाले होंगे वो भी बहुत एजुकेटेड होंगे, तभी इस चैनल पर काम करेंगे। तो वो पूरी टीम रखी जाती है और उस टीम का खर्चा डायरेक्ट इस व्यूज़ से नहीं होता, इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें होती है, ठीक है। तो इसी के लिए क्या कहा है यूट्यूब ने कि आप ज्वाइन बटन यूज़ कर सकते हो जिसके 30,000 सब्सक्राइबर से ज़्यादा हैं, ठीक है, 18 ईयर से ज़्यादा हैं जो लोग जिनका खुद का चैनल है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मेंबरशिप होती है, ये किसी भी चैनल के लिए होती है, चाहे एजुकेशनल चैनल हो, वीलॉग का चैनल हो या कोई सा भी चैनल हो, ठीक है, हर चैनल्स के लिए होती है, ताकि यूट्यूब कहता है कि इनका पूरा सपोर्ट इससे नहीं मिल पाता। और जो एड्स से पैसे होते हैं वो इतने ज़्यादा नहीं होते, एड्स की अर्निंग इतनी ज़्यादा नहीं होती। अब उसके बाद हम आते हैं पेड कोर्स के। अब जैसे मैंने बताया पेड प्रमोशन क्यों करते हैं, तो पेड प्रमोशन के साथ इनका क्या होता है, या तो कोई इनकी कोई बुक होती है, या तो कोई इनका कोर्स होता है, ठीक है, या तो इनके एफिलिएट लिंक होते हैं, ठीक है, एफिलिएट लिंक्स होते हैं, या इनके कोई किसी चीज़ का प्रमोशन होता है, उसमें किसी ना किसी चीज़ का प्रमोशन होता है, या इन्हें खुद ग्रो होना होता है। ग्रो का मतलब इनको व्यूज़ ग्रो करने होते हैं और इनको सब्सक्राइबर्स गेन करने होते हैं। मैंने अपने चैनल पे कुछ भी नहीं किया है, मेरी जो भी चीज़ है ऑर्गेनिक व्यूज़ है, ठीक है। और ऑर्गेनिक मेरा एक टर्म की वजह से है जिसका नाम है बेसिक इंग्लिश। मैं हमेशा से बेसिक इंग्लिश को लेकर चल रहा हूँ उन लोगों के लिए जिनको पढ़ना लिखना नहीं आता है। तो ये टर्म मेरा काम करता है हमेशा से, और मेरे चैनल का नाम जो कि आसान है, इसके बारे में मैंने ज़्यादा बात नहीं की है कभी भी किसी भी वीडियो में, और आगे चला तो आप लोगों को पसंद आया तो ये सब चीज़ें मैं बताऊंगा, क्योंकि अब मैं सोच रहा हूँ इसी तरह की वीडियोस बनाऊँ, लोगों को इसके बारे में बताऊँ। मैं किसी को डिफेम नहीं कर रहा, सबका अपना काम है करने का तरीका। आप ऑर्गेनिक व्यूज़ के हिसाब से भी काम कर सकते हो, पेड प्रमोशन के हिसाब से भी कर सकते हो। जो पेड प्रमोशन कर रहे हैं उन्होंने पहले मेहनत से पैसा कमाया है और लगाया है, तब इन सब चीज़ों को कर रहे हैं। और जो ऑर्गेनिक व्यूज़ है, जिसके पास कुछ नहीं है, जैसे कि ज़्यादातर टीचर्स होते हैं, उनके पास अपना बैकअप नहीं होता है, तो वो ऑर्गेनिक व्यूज़ पर काम करते हैं। मेरा ऐसा मानना है, क्योंकि बहुत सारे टीचर्स को मैं जानता हूँ, देखता हूँ, ठीक है, और बाकी चैनल्स को भी मैं देखता हूँ। तो पेड प्रमोशन में उनके पेड कोर्सेज होते हैं, बुक्स होंगी उनकी, या कोई कोर्सेज होंगे, या एफिलिएट लिंक होंगे, या किसी चीज़ का प्रमोशन होगा, ठीक है, और या किसी न किसी बिजनेस को वो बढ़ावा देते हैं। तो ये थोड़े से टर्म्स थे जिनको मैंने आपको शेयर करी है। अगर इससे रिलेटेड आपको और कोई जानकारी चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और अगला टॉपिक आपको यूट्यूब के किस चीज़ की चाहिए, मैं सारी वीडियोज़ इसी तरह बनाऊंगा। मुझे ज़्यादा एडिटिंग वेडिटिंग नहीं आती, ज़्यादा टर्म्स को यूज़ करना नहीं आता, सिंपल सा होता है वाइट बोर्ड पे। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए और मुझे सपोर्ट करिए कि इस तरह की चीज़ें और दूँ। इंग्लिश की जो वीडियोज़ हैं वो आती रहेंगी, पर इस तरह की वीडियोस कुछ अलग करना मेरे को हमेशा से अच्छा लगता है। वीडियो को लाइक करके और वीडियो को शेयर करके, ताकि और इस तरह की वीडियोस मैं आप लोगों को दूं और आप लोगों को समझा सकूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks a lot. जय हिंद।